हिंदु धर्म में क्यों रखा जाता है व्रत जाने व्रत रखने के नियम और जरूरी बातें नमशकार दर्सकूर, स्वागत थे आप सबका हमारी यूटूब चैनल धार्मिक डेश्टिनी में आज हम सब इस वीडियो में जानेंगे कि हिंदू धरम में व्रत क्यों रखा जाता है और इसके नियम क्या क्या हो सकते हैं तो चलिए सुरू करते हैं आज की प्रस्तुती हिंदू धरम में हर एक पर उपर वर्त का विसे स्मयात होता है और उसे रखने के अलग अलग नियम होता है वरत के नियमों का अगर पालन सही थरीके से नै किया जाए तो वरती को वरत का सुपफल प्राप्त नहीं होता है आए जानते हैं वरत का धारमिक कारण और वरत रखने के नियम व्रत का धार्मिक महत्व सनातन धर्म में व्रत रखने का विशेस महत्व होता है व्रत रखने से व्यक्ति को मानशिक सांती भगवान के नजदिक रहने के सक्ति और शुक्समर्दी की प्राप्ति होती है सास्त्रों में उपवास रखने का विशेस महत्व होता है मानिता है कि वरत रखने पर सभी तरे के पापों और कश्टों से मुक्ति मिलती है वरत रखने से व्यक्ति का मन, दिमाग और आत्मा शुद होती है हिंदू धर्म में वरत रखने से भगवान के पड़ती अपनी श्रधा भाव भुक्ति और समपन का भाव आता है इसी कारण से हर एक धार्मिक मौके पर किसी ने किसी रूप में अलग अलग तरीके से व्रत रखा जाता है यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके जल्दी से बेल आइकन दबाएं तक यह से और भी धार्मिक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुन सकें और कमेंट में जे स्री राम जरूर लिखें धन्यवाद